और पार्ट एसा कि नमिश्का आश्क इन्यूस भारत में आप सभी का स्वागत है शबग्त में आपके साथ रिच्वा सेंख वक्त हो चुका है आपके अपनी प्रोग्राम आज की राशिफल का आज की राशिफल में हम जानेंगे क्या कहा रहे हैं आपके सेतारे ग्रेन शुत अपनी चाल बदलते रहते हैं जानेंगे कि आपकी राश्य फल में क्या है आज की ग्रहों की चाल और जानेंगे की मेश से लेकर मीन राशी का क्या हाल है तो चलिए शुरू करते हैं आज का राश्य फल मीश राशी, सभी शेत्रों में उल्लेखनी इस्थिती बनाई रखी, उत्सा और विश्वास से कारी करें, परिक्षा प्रतिस परधा में सपलता मिल सकती है, उपाई सूरे को जल दें व्रिश्व राशी, व्यक्तिगत मामलों में रुची हो सकती है, पारिवारिक विश्यों में भावुक ना हूँ, कामकाजी प्रयास बनेंगे उपाई, काली मा की पूजा करें मिथुन राशी, आर्थिक वाड़ेजिक मामलों को गती देंगे, रिष्टों में मद्बूती आ सकती है, कमदूरी की यात्रा कर सकते हैं, उपाई, किसी गाई का उपचार करा दें करक राशी, उपहार या सम्मान में व्रिध्धी के योग हैं, कारिशेत्र में बाधा आ सकती है, नेत्र या उधर विकार की आशंका है, उपाई, किसी गरीद को वस्तरदान करें सिंग राशी ग्रियो उपयोगी वस्तों में व्रिधी होगी रिष्टों में निकटा आ सकती है शिव प्रस्तावू को प्राप्त कर सकते हैं उपाई सूरी को जल दे कन्या राशी, मैला अधिकारी का सायोग प्राप्त हो सकता है, भागी प्रबल होने से विरोधी परास्त होंगे, पारिबारिक दाइप्र की पूर्ती होगी, उपाई, सुबह गाय को हराचारा खिला दे तुल्या राशी, कामकाज में उम्दा इस्थिती बनाए रखें, लाब और प्रभाव बढ़ानी में सफलता पाएंगे, एक्षित कार्य पूरे हो सकते हैं, उपाई, बस्त्रदान करें ब्रिश्यक राशी, आर्थिक पक्ष मजबूत हो सकता है, किसी बात को लेकर मन पुदास हो सकता है, स्वासिके प्रती सचेत रहें, उपाई, सुबह हन्मान चालीसा का पाट करें धन्यू राशी, रचनात्मक प्रयास फलिभूत होंगे, स्माल से के प्रती सच्वीत रहें, आर्थिक मामलों में प्रगती हो सकती है, उपाई, गाई को भोजन करा दें मकर राशी, जीवन साथी से ये तनाव मिल सकता है, जीविका की शित्र में प्रगती हो सकती है, शासन सत्ता का सहयोग मिलेगा उपाए, सुबह शनिदेव के बीज मंत्र का जाप करें मीन राशी, शासन सत्ता का सहयोग प्राप्त हो सकता है, चलिया अचल संपत्ती में सपलता मिल सकती है, सेवा शित्र में प्रभावी रह सकते है फिलाल आज के राशी फल में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए, सीनियूस भारत के साथ, हर खबर आपके साथ, आपके हाथ